जो लोग आप लोग से पैसा मंगाते हैं जो लोग पैसा का बात बोलते हैं आप लोग सुचिए हम लोग आपसे पैसा क्यों मांगेंगे हम लोग कानूनी करवाई करने वाले हैं इसके नमस्कार दोस्तो अभी जो आप ये क्लिप देख रहे थे ये हैं दोनों भाई अंकुष अंकुस राजा भोजपुरी म्यूजिक एलबम के मशहूर गायक दोस्तो भोजपुरी में एक फिर से धोखा धड़ी का मामला सामने आया है जैसा कि अंकुस राजा ने दोनों भाई लोगों ने लाइव आ के बताया कि उनके नाम से कुछ लोग सोसल मेडिया पर फेक आईडी बना के कुछ लोगों के साथ धोखा धड़ी कर रहे हैं जी हाँ दोस्तो अक्सर ऐसा होता है कि जो नेम फेम बाले सेलिबरेटी होते हैं बड़े स्टार होते हैं उनके नाम की फेक आईडी लोग बना लेते हैं एफवी में इंस्टा में ट्वीटर में किसी के भी माध्यम स और फिर कनवर्शेशन करते हैं अनोन आदमी से ये बनके कि मैं ही ये आदमी हूँ जैसा कि अभी अंकुस राजा जी ने बोला आके कि हमारे नाम से बनके कि हमीं अंकुस राजा हैं पैसे की ठगी कर रहे हैं दोस्तो बी केरफुल एन बी एलेट ऐसा सिर्फ भुजपुरी इंडस्टी में ही नहीं बलकि हर इंडस्टी में हो रहा है बॉलीवुड में भी हो रहा है फेमस आदमी के नाम की फेक आईडी बना के लेकिन ऐसे में अंकुस राजा जी ने जैसा कि बोला हम एक्शन लेंगे तो उनका ये जरूर फर्ज बनता है सबसे पहले तो जिसके सा क्योंकि सोसल क्राइम करना तो आसा है लेकिन बचना बहुत मुश्किल है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ऐसा ही चर्चा में हमने कई बार परदाव फास किया है कई ने सिंगरों के पास जैसा कि वो गाना गाते हैं अल्बम में अपना नंबर देते हैं तो क्या होता है अनोर बंदे कॉल करते हैं बोलते हैं कि हम इस भोचपुरी की बड़े इस्टार के साथ आपको काम दिलाएंगे आप इतना पैसा दीजिए ऐसा भी बहुत कुछ वार्दाथ हो चुका है और चर्चा में हमने फरदाव फास किया है आप लोगों ने देखा होगा हम तो यही रिक्वेश्ट करते हैं दोस्तों कि अंकुस राजा जी की अपील में ध्यान दें जो वो अपील कर रहे हैं कि उनके नाम पे कोई भी आदमी आपसे पैसा मागा है तो बिलकुल भी ना दें और आप पुलिस में कंप्लेन करें या फिर अंकुस राजा जी का नंबर हर जगा अवेलवल है आप उन्हें कॉल करके पूछ सकते हैं कि भाईया ऐसी इसी बात है देखिए अंकुस राजा जी ने लाश्ट में क्या बोला है तो देखा दोस्तों आपने अंकुस राजा जी क्या अपील कर रहे हैं आप लोग बिल्कुल भी उनके नाम पे किसी को पैसे ना दें और अपने मेहनत की कमाई गाड़ी कमाई को जाय ना करें मैं जानता हूँ बड़े इस टारों के साथ कनवर्शेशन बात करने पे उनसे मिलने का दिल करता है उसके लिए 5,000, 7,000, 10,000, 20,000 खर्चे भी हो जाये तो कोई फर्क नहीं पड़ता लकिन दोस्तो टेक केर आप जिससे कनवर्शेशन सोसल मीडिया के माध्यम से कर रहे हैं क्या आगजेक्ट वही आदमी है ये बीना चेक किये हुए आप कनवर्शेशन बातचीत ना करें दोस्तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि जो ऐसे लोग हैं दूसरे की फेक आईडी बना के सोसल मीडिया के माध्यम से लोगों से ठगी करते हैं ऐसे लोग अपने मकसद में कामियाब ना हो सकें और किसी मजबूर आदमी किसी गरीब आदमी जो अपने श्टार को चाहता है किसी का फैन है उसके नाम को बदनाम होने से बचा सके और उसका भी पैसा बच सके दोस्तों इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें धन्यवाद